हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और स्वागत है आपका Pharmahuts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी सिरप के बारे में जो छोटे बच्चों में कॉमनली जो होने वाले इन्फेक्शंस हैं उनको ठीक करने के काम आती है। दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बच्चे होंगे तो आप फेस करते होंगे कि उन बच्चों में इन्फेक्शंस हो जाते हैं और इन्फेक्शंस की वजह से उनको शरीर पर छोटे छोटे दाने में पड़ सकते हैं, या इसके अलावा बच्चों में भूख नहीं लगती है, इम्यूनिटी उनकी कमज़ोर है और बहुत जल्दी उनको इन्फेक्शन हो जाता है। तो उन सभी को ठीक करने के लिए आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ एक सिरप के बारे में। दोस्तों, अभी हमारे पास है एबॉट फार्मास्यूटिकल की तरफ से आने वाली betonin ast syrup, जो बड़ों के लिए भी आती है, लेकिन हमारे पास जो अभी है वो पेडियाट्रिक medicine है, दो से दस साल के बच्चों के लिए। तो हम लोग इसी को फोकस में रख के ये वीडियो बना रहे हैं। दोस्तों, ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, बस जानकारी के लिए है, जिससे आपको ये समझ में आ जाए। दोस्तों, मैं एक डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा कि जब आप ये medicine यूज कर रहे हैं तो बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के यूज़ ना करें। आप यूज कर सकते हैं, अपने मन से आप यूज करेंगे तो बच्चों में प्रॉब्लम आ, आ सकती है, तो बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के आप ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड आज के इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं कि ये medicine होती क्या है एंड इसमें कौन सा कंपोजिशन होता है, इसके अलावा ये किस किस यूज़ में आती है एंड इसकी डोज क्या होती है, यानी इसको लेते कैसे हैं। ओके, इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए betonin ast syrup के बारे में तो इसमें कौन-कौन सा इंग्रेडिएंट है, अगर हम ये चीज़ ध्यान से देखें तो दोस्तों इसके 15 ml में पाई जाती है मुख्य रूप से पांच चीज़ें, और वो क्या-क्या है तो vitamin B three, vitamin B six, vitamin B twelve, zinc sulphate और इसके साथ में इसमें होता है लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड। अब इसकी कितनी मात्रा होती है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, अब इसमें अगर मैं कंपोजिशन के अनुसार बात करूं कि इसका यूज़ क्या होगा, तो इसमें जितने भी विटामिन हैं यानी मल्टीविटामिन्स हैं जो बच्चों में एनर्जी भी देंगे और एनर्जी के साथ में वो इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेंगे। जैसे vitamin B three, vitamin B six and vitamin B twelve, ये एनर्जी देने के साथ साथ में इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। वहीं जिंक सल्फेट की अगर मैं बात करूं जो इसमें प्रेजेंट होता है, वो जिंक सल्फेट भी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, यानी कि बच्चों में जो छोटा छोटा इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने में सहायता करता है। इसके अलावा इसमें लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड है। लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड का काम क्या होता है कि ये आपके बच्चे में भूख को बढ़ाएगा। लाइसिन का काम होता है कि भूख को बढ़ाता है, ठीक है, एपिटाइट को बूस्ट करता है। यानी कि अगर हम एक आ, मतलब इस कंपोजिशन को बेस पे रख करके अगर मैं इसके यूज़ के बारे में बात करूं तो ये सिर्फ यूज़ में आता है बच्चों में इम्यूनिटी, एनर्जी और एपिटाइट को बूस्ट करने के लिए। और इस तरह से बच्चों में जो छोटा-छोटा इन्फेक्शन है और बच्चे की जो कमजोरी है और उसमें एनर्जी की जो कमी है वो सब पूरी हो जाती है। तो इस तरह से ये medicine काम करती है और फायदा भी करती है। तो दोस्तों, बात तो हो गई यूजेस की। अगर हम लोग अब इसके साइड इफेक्ट के बारे में डिस्कस करें तो इसमें कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, तो अभी तक जितना भी इसको यूज किया गया है कोई विशेष साइड इफेक्ट बच्चों में देखने को नहीं मिले, लेकिन कुछ हो सकते हैं। एलोपैथिक medicine है। अब जैसे क्या-क्या हो सकता है, तो हो सकता है बच्चों में इससे एलर्जी हो, या इसके अलावा उनमें पेट में प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे गैस्ट्राइटिस हो सकता है या पेट में दर्द हो सकता है। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ लगता है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें।
दोस्तों, कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस हर medicine के बारे में आपको पता होनी चाहिए कि कभी भी medicine को की डोज को आपको बढ़ा के नहीं लेना है, यानी उसको एक्सीड नहीं करना। इससे होता क्या है खतरा कि आपको वो दवा नुकसान करने लगती है। इस वजह से जितनी डोज आपको बताई जाती है, जितनी आपको प्रेस्क्राइब की जाती है, आप उससे ज़्यादा कभी यूज़ ना करें। और बच्चों के पहुँच से दूर रखें, मीठी होती है तो वो उनको लगेगा बस शरबत है, वो पी जाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से बच्चों की पहुँच से दूर रखना चाहिए, नहीं तो बच्चे फिर उनका क्या, उनको क्या पता कि क्या चीज़ है, ठीक। तो एक्चुअली अभी हम लास्ट में बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसको लेते कैसे। तो दोस्तों ये medicine बच्चों में देते हैं टेन टू फिफ्टीन एम एल, जैसे भी आपको प्रेस्क्राइब किया गया आप उसी तरह से दें। बाकी इसको टेन टू फिफ्टीन एम एल हम लोग देते हैं बच्चों में। आ, खाना खाने के तीस मिनट पहले इसको दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि खाली पेट, खाना खाने के तीस मिनट पहले आपको ये बच्चे को देना है, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये होती है इसकी डोज जिस तरह से हम इसको देते हैं। एंड ऐसे कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, आप आसानी से बच्चे को दे सकते हैं। अब अगर इसकी कीमत की मैं बात करूं तो अभी मेरे पास जो है वो टू हंड्रेड एम एल है एक्चुअली, एंड इसकी जो कीमत है वो एक सौ छियालीस रुपये है। कीमत घट बढ़ सकती है, ऑनलाइन आप मंगाओगे तो कुछ शायद छूट भी मिल जाए आसानी से आपको। ओके, तो आज के वीडियो को बंद करते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की betonin ast के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। हम इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।